हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको सत्रह ऐसे फ्लावरिंग प्लांट शेयर करूँगी जो बारह महीने फ्लावर्स देते हैं और कटिंग से बहुत आसानी से लग भी जाते हैं। उससे पहले मेरे गार्डन में इंडोर प्लांट्स को भी देख लीजिए। तेज़ विंटर में ये किस तरह नज़र आ रहे हैं और आज है नवंबर की 25 तारीख, सुबह का समय है जब मैं ये वीडियो शूट कर रही हूँ और क्रोटोन के प्लांट्स बहुत अच्छे से चल रहे हैं। इनको दिन जो रात भर ओस की बूंदें जो गिरती हैं उससे बचाना होता है, तो मैंने एक किनारे में इनको रखा हुआ है। थोड़ी बहुत ओस की बूंदें इनको रात में मिलती है और सनलाइट इनको अभी नहीं मिल रही है यहाँ पर। और इधर भी आप अरिका पाम और थूजा के प्लांट देख सकते हैं। यहाँ क्रोटोन इस तरफ़ रखे हुए हैं और स्नेक प्लांट, ये सारे परमानेंट प्लांट होते हैं जो विंटर में थोड़े से इनकी जो ग्रोथ होती है वो स्लो हो जाती है, रुकती तो नहीं है, स्लो हो जाती है। और यहाँ पर मनी प्लांट आप देख सकते हैं, यहाँ क्रोटोन की और वैरायटी ड्रेसिना। तो चलिए अपने टॉपिक पे आ जाते हैं। सत्रह ऐसे परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट जो आपको बारह महीने फ्लावर्स देते रहेंगे, आपके गार्डन में फ्लावर्स की कमी नहीं होने देंगे। तो सबसे पहले नंबर पर जो प्लांट है वो देसी रोज़ है। बहुत प्यारा सा इसमें फ्लावर्स आता है, बहुत सारे क्वांटिटी में इसमें फ्लावर्स आते हैं और ये वाइट कलर का है, इसमें रेड भी आता है, पिंक भी आता है और छोटे-छोटे जो क्लाइंब रोज़ होते हैं वो भी इसमें आते हैं फ्रेंड्स, देसी रोज़ में। तो इसको भी आप कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं और ये बारह महीने फ्लावरिंग करता है, कभी भी इसके फ्लावर्स आने बंद नहीं होते हैं। और यहाँ देखिए टेरिस पे मैंने पॉट में भी लगा के रखा हुआ है और इसको भी मैंने कटिंग से ही तैयार किया है। दूसरे नंबर पर जो प्लांट है वो गुड़हल है, हिबिस्कस। ये भी साल के बारह महीने आपको फ्लावर्स देता रहता है, कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। हाइब्रिड हो चाहे देसी हो, फ्लावर्स की कमी नहीं होता इससे हमारे गार्डन में। देसी के तो और क्या कहने, थोड़े से अभी विंटर सीजन में देसी में, देसी गुड़हल में थोड़े से फ्लावर्स कम हो जाते हैं, लेकिन देखिए ये मेरे देसी प्लांट हैं, देसी गुड़हल के, और आप देख सकते हैं इसमें कितने अच्छे से फ्लावर्स आ रहे हैं। और थर्ड नंबर पर जो मैं प्लांट आपको दिखा रही हूँ वो बोगनविला है। बोगनविला बहुत खूबसूरत फ्लावर्स देने वाला प्लांट होता है। देखिए इसके पत्ते भी नज़र नहीं आते जब इसमें फ्लावरिंग चलती है और ये भी कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। ये तीनों प्लांट को तो मैंने ख़रीदा है नर्सरी से और लगभग पचास साठ रुपये में मैं ख़रीद के लाई थी। लगभग चार साल पहले मैं लगाई थी इस प्लांट को, ये तीनों प्लांट को। तो तीन कलर वैरायटी में है मेरे पास बोगनविला के। तो इसको भी आप ज़रूर ऐड करें अपने गार्डन में यदि आप बारह महीने फ्लावर्स लेना चाहते हैं तो।
नेक्स्ट नंबर पर जो प्लांट आपसे शेयर कर रही हूँ वो कनेर का प्लांट है, परमानेंट प्लांट होता है। बहुत सारे कलर्स में इसके फ्लावर्स आपको देखने को मिलेंगे। इसमें देसी भी आता है, हाइब्रिड भी आता है। ये देख रहे हैं वो देसी वैरायटी का कनेर का प्लांट है। ये देखिए ये येलो कलर का, इसमें वाइट भी होता है, पिंक होता है, डार्क पिंक, लाइट पिंक और रेड कलर के बहुत सारे कलर्स में इसके फ्लावर वाले प्लांट आपको मिल जाएँगे। और ये जो प्लांट आप देख रहे हैं ना, दोनों दोनों को ही मैंने कटिंग से ही तैयार किया है। इसके देसी में आप देखेंगे तो वो भी कटिंग से तैयार हो जाता है और बीज से भी ग्रो हो जाता है। नेक्स्ट नंबर पर जो प्लांट आप देख रहे हैं, मेरा फेवरेट प्लांट है पाउडर पफ। ये सीड से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। देखिए इतने सारे इसमें सीड पॉट रेडी हो रहे हैं और छोटे-छोटे सीड होते हैं अपराजिता की तरह, और इसके प्लांट फिर बहुत आसानी से तैयार हो जाते हैं सीड से। कटिंग से मैंने ट्राई किया है इसको, लेकिन मेरी कटिंग सक्सेस नहीं हुई है। आप चाहें तो इसको कटिंग से भी रेडी कर सकते हैं। देखिए दो प्लांट आपको दिख रहे होंगे, सीड गिरे हैं वहाँ पर और लग गए हैं। तो ये भी बारह महीने फ्लावर्स देता है ये प्लांट, बहुत खूबसूरत प्लांट होता है। नेक्स्ट नंबर पर जो प्लांट आप देख रहे हैं वो जट्रोपा का प्लांट है। इसमें भी दो तीन कलर्स के फ्लावर वाले प्लांट आपको दिख जाएँगे, रेड और पिंक में। तो मेरे पास रेड है, पिंक तो नहीं है। और इसको मैंने कटिंग से ही रेडी किया है लगभग तीन चार साल पहले। इसका एक प्लांट और तैयार हो गया है कटिंग से। वीडियो के में आपको मैं दिखाऊंगी आगे जब हम उधर जाएंगे तो। और नेक्स्ट नंबर पर जो प्लांट आप देख रहे हैं वो हमारा नाग चंपा है। नाग चंपा भी बारह महीने फ्लावरिंग करने वाला प्लांट होता है। रफ एंड टफ प्लांट, ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं, कैसे भी मिट्टी में ये ग्रो हो जाता है और किसी भी तरह आप इसको रख सकते हैं। बहुत बढ़िया प्लांट होता है। पानी यदि कम भी देते हैं तब भी यह प्लांट बहुत अच्छे से चलता है। ये भी कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो होता है। नेक्स्ट नंबर पर जो प्लांट आप देख रहे हैं जो बारह महीने फ्लावरिंग करता है वो गोरी चोरी का प्लांट है, देसी टिकोमा। ये इसका प्लांट लंबा हो जाता है, बहुत बड़ा हाइट का, और इसके फ्लावर देखिए कितने प्यारे होते हैं। इसका मैं हाइब्रिड भी दिखाऊंगी। ये देखिए ये हाइब्रिड है, हाइब्रिड टिकोमा है, येलो कलर के फ्लावर आते हैं। हाइब्रिड टिकोमा में तीन चार कलर्स के आपको फ्लावर वाले प्लांट मिल जाएंगे। ये येलो है, इसमें ऑरेंज भी आता है, पिंक भी है। देखिए पिंक में भी फ्लावरिंग हो रही है और ये ऑरेंज में भी हो रही है। तो जो ये येलो है ना, येलो बारह महीने फ्लावरिंग करता है। पिंक तो तेज़ ठंड में थोड़ा सा रेस्ट पीरियड में चला जाएगा पिंक और जो ऑरेंज है वो, लेकिन ये येलो वाला बारह महीने फ्लावरिंग करता है, कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो होता है। नेक्स्ट नंबर पर जो प्लांट आप देख रहे हैं वो अडेनियम है, हमारा देसी अडेनियम। हाइब्रिड अडेनियम तो बारह महीने फ्लावरिंग नहीं करता, लेकिन ये जो देसी अडेनियम का प्लांट है फ्रेंड्स वो बारह महीने फ्लावरिंग करता है, ठंड में भी। अभी आज आप देख सकते हैं पच्चीस नवंबर है आज, और ठंड हमारे यहाँ अच्छी पड़ रही है। उसके बाद भी देखिए इसमें फ्लावर्स खिल रहे हैं और ये भी सीड से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। देखिए इसमें सीड पॉड भी लगे हुए हैं बहुत सारे, और कटिंग से भी ये तैयार हो जाता है ये प्लांट। ये वाइट वाला यहाँ पर आप देख रहे हैं और पिंक वाला।
नेक्स्ट नंबर पर जो प्लांट आप देख रहे हैं, जो बारह महीने फ्लावरिंग करता है, परमानेंट प्लांट है, वो है हमारा मैक्सिकन हैदर का। इसमें दो कलर्स के हैं मेरे पास, ये पिंक वाला और एक वाइट वाला। तो ये भी बारह महीने इसमें फ्लावर्स आते हैं। विंटर सीजन में थोड़े से कम हो जाते हैं, लेकिन समर और रेनी सीजन में इसमें भर भर के फ्लावर आते हैं। ये भी कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। नेक्स्ट नंबर पर आप जब देख रहे हैं वो हमारा एक्जोरा का प्लांट है। इसमें भी कई सारी वैरायटी आपको देखने को मिलेंगी, ड्रॉप वैरायटी, टॉल वैरायटी, छोटे पत्तों वाली, बड़े पत्तों वाली और बंचेस में इसके फ्लावर होते हैं। ये भी बारह महीने फ्लावरिंग करता है, कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है ये प्लांट और अभी ठंड में थोड़े से इसके फ्लावर कम हो जाते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं वो विनका का है, हाइब्रिड हो चाहे देसी हो, ये भी ऐसा प्लांट है जो बारह महीने फ्लावरिंग करता है। वैसे ये एक प्लांट बहुत दिनों तक टिकता नहीं है, इसको कटिंग से और सीड से हमें मल्टीप्लाई करना होता है। नेक्स्ट नंबर पर जो प्लांट देख रहे हैं वो जीनिया है। जीनिया की ये ड्रॉप वैरायटी है और ये वाला प्लांट बहुत ईजिली बीज से तैयार हो जाता है, कटिंग से भी तैयार हो जाता है और ये भी बारह महीने फ्लावरिंग करता है। इसमें एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी कि एक प्लांट हमेशा नहीं टिकता, इसको चार छः महीने में मल्टीप्लाई करना पड़ता है। देखिए ये जटरोपा, मैंने कहा था ना आगे वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी, तो ये जटरोपा का प्लांट कटिंग से तैयार हुआ है। तो नेक्स्ट नंबर पर आप देख रहे हैं वो हमारा लेंटाना का प्लांट है। लेंटाना में भी बहुत सारी कल, कलर्स के फ्लावर वाले प्लांट आपको देखने को मिलेंगे। मेरे पास चार है। ये पर्पल आप देख सकते हैं, देखिए ये पर्पल वाला है, येलो वाला है और यहाँ पर वाइट वाला है और ये रेड वाला है। तो चारों ऐसे प्लांट है जो कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो होते हैं और बारह महीने इसमें फ्लावरिंग चलती है। तेज विंटर में ही इसके फ्लावर कम हो जाते हैं, बाकी ये बारह महीने फ्लावरिंग करता है। नेक्स्ट नंबर पर आप जो प्लांट देख रहे हैं वो यूफोरबिया मिली का प्लांट है। इसमें भी कई सारे कलर्स वाले फ्लावर के प्लांट आपको देखने को मिलेंगे। मेरे पास दो ही है, एक तो ये रेड और एक वाइट वाला। यहाँ पर मैंने सीड से तैयार किया है, अपने आप सीड से पता नहीं ये प्लांट रेडी हुआ है। पिंक वाला देखिए कितना प्यारा लग रहा है, रेड वाइट और पिंक। इस तरह से ये कटिंग से बहुत इजीली ग्रो होता है, बारह महीने इसमें फ्लावरिंग होती है। नेक्स्ट नंबर पर जो प्लांट देख रहे हैं वो हमारा पेंटास का प्लांट है। पेंटास के तीन कलर है मेरे पास, एक वाइट है, पिंक है और रेड है। ये भी कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है, बहुत प्यारा प्लांट होता है, बंचेस में फ्लावर्स देने वाला और बारह महीने फ्लावरिंग होती है इसमें। देखिए फ्रेंड्स, जब भी इसके फ्लावर्स कंप्लीट होते हैं तो इनको हमें हटा देना चाहिए, तभी यह प्लांट बूशी होता है। और इसको भी आप कटिंग से मल्टीप्लाई करते रहिए, क्योंकि ज़्यादा पुराना जब होता है प्लांट तो इसका प्लांट जो है ना वो बर्न होता है, पत्ते इसके बर्न होने शुरू हो जाते हैं और धीरे-धीरे ख़राब हो जाता है। तो आप ये करें, कटिंग से जल्दी से इसे तैयार कर लें। नेक्स्ट नंबर पर जो प्लांट आप देख रहे हैं वो ब्लू डेज का प्लांट है। ये भी एक परमानेंट प्लांट है, इसमें भी बारह महीने फ्लावरिंग होती है, लेकिन सबसे अच्छी फ्लावरिंग इसमें फरवरी मार्च के महीने में होती है, स्प्रिंग सीजन में।
और इसके फ्लावर ब्लू कलर के होते हैं। देखिए कितने अच्छे से ये फ्लावरिंग कर रहा है और कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो होता है। अभी भी इसकी कटिंग आप लगा सकते हैं, किसी भी मौसम में इसकी कटिंग ग्रो हो जाती है। नेक्स्ट नंबर पर आप प्लांट जो देख रहे हैं वो हमारा अभी यहाँ पर देखिए मैंने इसको कटिंग से तैयार किया है, ये देख सकते हैं फ्रेंड्स। ये ये सब कटिंग से ही तैयार प्लांट है और इसमें भी देखिए अच्छे से फ्लावर्स आ रहे हैं। थोड़ा थोड़ा सा ये श्रब नुमा प्लांट है, झाड़ी नुमा। इसकी कटाई छटाई करके आप इसको, इसके शेप को मेंटेन कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए गोरी चोरी का प्लांट मैंने लगा रखा है कटिंग, वो भी चल गई है, तो उस किसी दिन उसको मैं रिपोर्ट कर दूँगी। अगला जो प्लांट आप देख रहे हैं वो है हमारा टोरेनिया का प्लांट। आप जानते हैं, यदि आप मेरे रेगुलर व्यूवर्स हैं तो आपको पता ही होगा कि मेरे गार्डन में टोरेनिया कितने सारे उगते रहते हैं सीड से। सीड से ये मल्टीप्लाई होते रहता है, बारह महीने इसमें फ्लावरिंग चलते रहती है। इसके, इसका भी एक चीज़ मैं बताना चाहूँगी कि इसके एक प्लांट हमेशा नहीं टिकता, इसको सीड से और कटिंग से हमें मल्टीप्लाई करते रहना चाहिए तीन तीन चार चार महीने के गैप में। तो आज मैंने आपसे सत्रह ऐसे प्लांट शेयर किए हैं जो आपके गार्डन में बारह महीने फूलों की कमी को दूर करेगा, फूल हमेशा उनमें रहेंगे और कटिंग से भी बहुत आसानी से ये प्लांट सारे ग्रो हो जाते हैं। वीडियो के एंड में मेरे देसी जाफरी को भी देख लीजिए जो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। तो फिर आज की वीडियो में यही शेयर करना था। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए happy gardening, bye, thank you.